प्रिय छात्र छात्राओं, MODERN STUDY CENTRE के हिंदी प्रभाग में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। आप सबों के लिए मंगल कामना। यह वर्ष कोरोना के कारण तो दुखद रहा, लेकिन एक मंगल उम्मीद के साथ 21 का हम स्वागत करते हैं। आशा है कि आप लोगों को 21 बड़ा लाभकारी वर्ष रहेगा। तो इस तरह मंगल कामना के साथ आप पाठ शुरू करेंगे। अभी आप अपने हिंदी प्राध्यापक जनार्दन चौधरी से पाठ सुन रहे हैं, तो फिर जनार्दन चौधरी के तरफ से आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। तो पाठ शुरू करते हैं। अभी दिगंत भाग दो के अंतर्गत एक महत्वपूर्ण पाठ जन जन का चेहरा एक है, यह कविता है। इस कविता के कवि का नाम गजानन माधव मुक्तिबोध है। तो हम यह पाठ शुरू कर रहे हैं। इसका पहला खंड है या व्याख्यान का पहला खंड है। इसमें आप मोटे तौर पर कवि का जीवन वृत्त, कविता का सारांश और फिर व्याख्या को सुनेंगे। तो ध्यान से अब इस पर सुना जाए। हम शुरू कर रहे हैं। जन जन का चेहरा एक पाठ के अर्थात कविता के कवि का नाम गजानन माधव मुक्तिबोध, जिनको जटिल बिंब गहन गुफा का कवि कहा जाता है। इन्होंने अधिकतर लंबी कविताओं को लिखा है, लेकिन कुछ ऐसी कविताएँ हैं जो अपेक्षाकृत छोटी है, जो आप लोगों को पढ़ने के लिए दी गई है। जहाँ तक अधिक से अधिक सरल कविता हो सकती है, उस सरल कविता में एक कविता यह है। इन अर्थात इनकी अधिकतर कविताएँ जटिल भाव वाली कविता है, लंबी कविता है। तो इस कवि के जीवन वृत्त को आप देखें। इनका जन्म 13 नवंबर 1917 श्योपुर, ग्वालियर, मध्य प्रदेश में हुआ था। ध्यान रहे कि जन्म तो इनका मध्य प्रदेश में हुआ, लेकिन ये मूल तौर पर महाराष्ट्र के वासी थे। महाराष्ट्र के मूल वासी थे। ग्वालियर में जाकर बस गए, वहीं पर उनका जन्म हुआ और इनका निधन 11 सितंबर उन्नीस सौ चौंसठ को हुआ। इनके माता-पिता का नाम अब आप देखिए, पार्वती बाई और माधवराज मुक्तिबोध। शिक्षा के संदर्भ में आरंभिक दौर में ये बहुत अधिक तेज मेधावी छात्र तो नहीं थे, एक आध बार इन्होंने असफलता प्राप्त की, लेकिन बाद में चलकर इन्होंने गहन अध्ययन किया और अध्ययन से अधिक इनमें चिंतन की प्रवृत्ति आरंभ से ही रही है। और उसी का परिणाम हुआ कि उन्नीस सौ तिरपन में नागपुर विश्वविद्यालय से इन्होंने हिंदी में एमए किया, तो शिक्षा की पूर्णता यहीं पर हो गई। एमए इन्होंने किया नागपुर विश्वविद्यालय से। अब वृत्ति पर देखिए, इन्होंने अपने वृत्ति का आरंभ अध्यापक से किया। विभिन्न नौकरियों से गुजरते हुए इन्होंने अपनी जीवन यात्रा पूरी की। अध्यापक से लेकर प्राध्यापक तक इन्होंने नौकरी की, पत्रकारिता से लेकर वायुसेना तक की नौकरी की। और फिर आप देख रहे हैं नागपुर रेडियो स्टेशन में प्रादेशिक सूचना विभाग में अक्टूबर उन्नीस सौ चौवन से अक्टूबर उन्नीस सौ छप्पन तक रहे। नागपुर के प्रकाशन एवं सूचना विभाग में पत्रकार के रूप में 1948 में गए और फिर 1948 से 1965 तक रहे। 1956 में उन्होंने एक पत्रिका का संपादन किया जिसका नाम था नया खून। नया खून नामक पत्रिका का संपादन किया। उन्नीस सौ अंठावन में उन्होंने कॉलेज की नौकरी शुरू की, अर्थात दिग्विजय कॉलेज राजनांदगांव में प्राध्यापक हुए। इस तरह आपने इनकी वृत्ति को देखा। अभिरुचि में आप देखें, इनकी अभिरुचि अध्ययन अध्यापन में अधिक रही, पत्रकारिता में अधिक रही, लेखन में अधिक रही। कभी-कभी इन्होंने राजनीति में भी बड़ी दिलचस्पी दिखाई। इस तरह इनकी अभिरुचि। और सबसे महत्वपूर्ण बात कि ये प्रयोगवाद के कवि रहे, प्रयोगवाद के बड़े सशक्त कवि। तार सप्तक नामक पत्रिका के एक बड़े महत्वपूर्ण, दूसरे तार सप्तक नामक पत्रिका के ये बड़े महत्वपूर्ण कवि माने गए हैं। तो इस तरह आपने देख लिया कि ये प्रयोगवाद के बड़े सशक्त कवि माने गए हैं। अब हम रचनाओं पर बात करते हैं। इन्होंने काव्य भी लिखा है, कथा भी लिखा, आलोचना भी। तो अब देख लीजिए काव्य में चांद का मुंह टेढ़ा, भूरी भूरी खाक, ये दोनों इनकी बड़ी महत्वपूर्ण कविता है। ध्यान रहे कि इन्होंने जो तार सप्तक में रचनाएं दी वो तार सप्तक की रचना अलग से है।
अलग काव्य संग्रह है चांद का मुंह टेढ़ा, बड़ा ही महत्वपूर्ण काव्य संकलन है। और भूरी भूरी खाक, कथा साहित्य में काट का सपना, विपात्र, सतह से उठता आदमी, ये सब है। और फिर आलोचना में भी इनकी बड़ी गहरी रुचि रही है। इनकी आलोचनात्मक रचना भी बड़ी महत्वपूर्ण रही है। इनके आलोचनात्मक किताबों में आप देखें कामायनी एक पुनर्विचार, नई कविता का आत्मसंघर्ष, नए साहित्य का सौंदर्य शास्त्र, जो अब आखिर रचना क्यों नाम से प्रकाशित है। पहले तो यह साहित्य का सौंदर्य शास्त्र के रूप में था, लेकिन अब उसका नाम बदल दिया गया है, आखिर रचना क्यों ये नाम दे दिया गया है। समीक्षा की समस्याएं, इसके अतिरिक्त उन्होंने एक साहित्यिकी की डायरी भी लिखी है। वह है तो डायरी, लेकिन उस डायरी में भी बहुत ही समसामयिक समस्याओं पर लेखक ने विचार किया है। भारत इतिहास और संस्कृति यह इतिहास मूलक रचना है। मुक्त जो सारी रचनाओं का एक साथ संकलन किया गया है मुक्तिबोध ग्रंथावली के नाम से, जिसके संपादक नेमीचंद्र जैन हैं और यह राजकमल प्रकाशन से प्रकाशित है। अब हम बात करते हैं जन जन का चेहरा एक कविता का भावार्थ या सारांश। आप शीर्षक से ही देख रहे हैं, इस कविता में कवि ने जन जन अर्थात हरेक नागरिक और हरेक देश अर्थात विश्व के पूरे देशों के सभी देशों के सभी नागरिकों का चेहरा एक है, अर्थात स्वभाव एक है। पूरे विश्व में <clears throat> आप जानते हैं कि दो प्रकार के लोग रहते हैं, एक शोषक वर्ग और एक शोषित वर्ग, एक अमीर वर्ग, एक गरीब वर्ग, एक मालिक वर्ग, एक मजदूर वर्ग। तो आपने देखा कि हमारे समाज में जिस तरह एक वर्ग शोषक का है और एक वर्ग शोषित का है, एक वर्ग मजदूर का है, एक वर्ग मालिक का है, तो इसी तरह पूरे विश्व में दो ही वर्ग है, एक वर्ग मालिक और एक वर्ग मजदूर, एक वर्ग शोषित और दूसरा शोषक, और सबों की समस्याएं एक जैसी है। ये शोषित वर्ग चाहे किसी भी देश का हो, किसी भी क्षेत्र का हो, किसी भी भाषा का हो, समान रूप से शोषकों के द्वारा शोषित हो रहा है। इनके मन में शोषकों के प्रति आक्रोश भी समान रूप से दिखाई पड़ता है। तो इस तरह आपने इसमें देख लिया कि विश्व के देश चाहे जो हों, नागरिक चाहे जो भी हों, लेकिन सबों की स्थिति, परिस्थिति, मानसिकता बिल्कुल एक जैसी दिखाई पड़ती है। आप इसी को यहाँ पर लेखन रूप में देखेंगे। जटिल बिंबों एवं गहन गुफा के प्रयोगवादी कवि गजानन माधव मुक्तिबोध रचित जन जन का चेहरा एक कविता में संपूर्ण विश्व के शोषकों एवं शोषितों को एक जैसा बताया गया है। शोषक वर्ग की मानसिकता एक होती है, शोषित वर्ग की मानसिकता एक होती है। शोषक वर्ग शोषण करने में लगा हुआ है और शोषित वर्ग शोषित हो रहा है। इस कविता में कवि ने अपनी साम्यवादी चेतना को अत्यंत स्वाभाविक रूप में प्रस्तुत किया है। विश्व के तमाम देशों के आम नागरिकों को एक जैसा जीवन जीना पड़ता है। ये आम नागरिक चाहे एशिया के हों या यूरोप के, इन्हें अमीरों के शोषण का दंश झेलना पड़ता है। इन्हें बड़ा कठिन संघर्ष करना पड़ता है। श्रम से इनका तन तो चूर चूर रहता ही है, कभी-कभी मन या तन भी, चरित्र भी धूमिल हो जाता है। श्रम से इनका तन चूर हो ही जाता है, कभी-कभी मन या चरित्र भी दागी बन जाता है। ऐसी स्थिति में क्रांति की चिंगारी निकलना निश्चित लगता है। जब एक सीमा तक ही कोई सी व्यक्ति का शोषण किया जा सकता है, एक सीमा तक शोषण किया जाए, इसके बाद यदि शोषण होता है तो वहाँ निश्चित रूप से क्रांति उभरेगी ही। यही क्रांति की सुगबुगाहट अब पूरे विश्व के क्षितिज पर दिखाई पड़ती है। एशिया, यूरोप या अमेरिका की गलियों में एक जैसी धूप निकलती है। वह धूप है दुख, संताप या चेहरे की झुर्रियों के विरुद्ध क्रांति की। एशिया की हो, यूरोप की हो, अमेरिका की हो, उसकी गलियों में कोने कोने में एक जैसा सूर्योदय हो रहा है, धूप निकल रही है, अर्थात क्रांति की सुगबुगाहट शुरू हो रही है। क्योंकि सभी जगहों पर आज शोषकों के द्वारा शोषितों का शोषण किया जा रहा है। उसके जीवन में एक अजीब सा संत्रास, घुटन, बेबसी, पीड़ा, उत्पीड़न आ गया है। अब वह पीड़ा सहते सहते उब गया है। अब वह क्रांति पर उतारू, तो क्रांति की लहर अब चलने लगी है, एक नई चेतना की धूप उगने लगी है। अब वो सह नहीं पाएगा, अब किसी प्रकार का शोषण करना संभव नहीं है, तो यह धूप निकल गई है। उनकी क्रांति की धारा विश्व की प्रसिद्ध नदियां जैसे नील, अमेजन, मिसौरी आदि में बहने लगी है। संताप के कारण जो आक्रोश की आग है वह नदियों की धारा में बह रही है। नदियों की धारा चाहे नील नदी की हो, अमेजन नदी की, मिसिसिपी की, मिसौरी की, या फिर भारत की गंगा की, इरावती की, इन सारी नदियों की धारा में रहने वालों की जिंदगी बह रही है। रहने वाले अधिकतर गरीब हैं, तो गरीबों का जीवन, गरीबों का संताप उन नदियों की धारा के रूप में बह रही है। ये पहले, अर्थात ये गरीब आदमी पहले अपनी समस्याओं का निदान प्रेम शांति के आधार पर करना चाहते हैं, अपने मालिकों के आगे आरजू विनती करते हैं, शांति समझौते से अपना जीवन संतुलित करना चाहते हैं। ये पहले शांति या प्रेम से अपनी समस्याओं का समाधान करना चाहते हैं, परंतु उसमें असफल होने पर ये फौलादी बनने को भी तैयार हो जाते हैं। मुंहतोड़ जवाब देने के लिए अब तैयार हैं। आग का गोला इनके हृदय में सुलग रहा है। अब ये क्रांति के लिए एकदम बेताब दिखाई पड़ते हैं, फौलादी बन गए हैं। ये दुधारी तलवार, क्रोध की दुधारी तलवार की तरह ये बनते जा रहे हैं। दुनिया के मजदूर गोलबंद हो रहे हैं, उनके हृदय की ज्वाला भभकने लगी है। पूंजीपतियों को समय रहते सावधान हो जाना है। कवि ने यहाँ पर पूंजीपतियों को, सामंतवादियों को सचेत करने का प्रयास किया है कि अब वो शोषण का जमाना रहा नहीं, अब तो इन शोषितों के हृदय में अब एक नई चेतना जग रही है, एक स्वतंत्रता की भावना जग रही है, एक क्रांति की भावना जग रही है। समय रहते सचेत हो जाइए, वरना जलकर खाक हो जाएंगे इनकी क्रांति की आग में। समय रहते सावधान हो जाना है, वरना इनकी क्रांति की आग में सब कुछ जल के खाक हो जाएगा। देश अलग है, वेश अलग है, भाषा अलग है, परंतु भाव एक है। हिंदुस्तान के किसान मजदूरों की समस्याएं एक जैसी है। जैसा भारत का मजदूर और मालिक है, वैसा ही विश्व के सभी देशों के मजदूर और मालिक हैं। सबों का चरित्र एक जैसा है। इस प्रकार कवि ने इस कविता में अन्य कविताओं की अपेक्षा अत्यंत सरल रूप में विश्व के श्रमिकों की गोलबंदी एवं क्रांति के उद्घोष का प्रभावपूर्ण चित्रण किया है। आपको हमने बता दिया था कि मुक्तिबोध की अधिकांश कविताएं लंबी है और उसमें जटिल बिंबों का प्रयोग किया गया है, उसका अर्थ समझने में थोड़ी कठिनाई होती है। लेकिन आप लोगों का जो वर्ग है वह सामान्य बीच का वर्ग है, न आप बहुत छोटे बच्चे रह गए और न आप बड़े वर्ग के समझदार छात्र हैं, बल्कि आप अंतर्वर्ती के छात्र हैं। ऐसे छात्र जिसमें थोड़ी समझदारी भी रहती है और थोड़ी नादानी भी रहती है। नादानी का मतलब यहाँ बचकनापन, ज्ञान के स्तर पर, शरीर के स्तर पर की बात हम नहीं कर रहे हैं। ज्ञान के स्तर पर आप थोड़े छोटे भी हैं और थोड़े कॉलेज की बात समझ भी रहे हैं, तो इसलिए यहाँ पर कवि की एकदम मध्यम मार्ग की, मध्यम समझदारी की रचनाओं को प्रस्तुत किया गया है, जिसको आप आसानी से समझ सकते हैं। अब हम कुछ पंक्तियों की व्याख्या पर बात करेंगे। यहाँ आप देखते हैं कि बोर्ड की परीक्षा में चार अंक की व्याख्या होती है, दो, एक गद्य से एक पद्य से। तो यहाँ पर इसको व्याख्या को भी देखना है। चाहे जिस देश प्रांतपुर का हो, जन जन का चेहरा एक, एशिया की, यूरोप की, अमेरिका की गलियों की धूप एक। आप यहाँ पर देख रहे हैं, जो बात ऊपर बताई गई है उसी को कवि ने यहाँ पर स्पष्ट किया है। ध्यान रहे, इस कविता में कवि ने बार-बार एक ही बात को रिपीट करने का प्रयास किया है विभिन्न अंदाज में कि संसार के लोगों का चेहरा एक है। आप यहाँ देख रहे हैं कि जिस प्रांतपुर का हो, चाहे कोई प्रांत हो, कोई नगर हो, सभी जगहों के लोगों का चेहरा एक है, चाहे वह एशिया का हो, यूरोप को का हो, अमेरिका का हो, सभी जगह का चेहरा एक है। सभी जगह की गलियों में एक जैसी धूप निकल रही है, एक नई चेतना का विकास हो रहा है। इसी को हम व्याख्या के अंदाज में यहाँ पर लिख दिए हैं। प्रयोगधर्मी कवि गजानन माधव मुक्तिबोध रचित जन जन का चेहरा एक शीर्षक कविता से उद्धृत प्रस्तुत काव्यांश में संपूर्ण विश्व के शोषित पीड़ितों को एक जैसा बताया गया, चाहे गरीब आदमी एशिया का हो या यूरोप का या अमेरिका का, सभी समान रूप से शोषण का शिकार बने हुए हैं, सबों की एक ही दशा है। आगे आप देख रहे हैं, अगला शुरू कर रहे हैं। कष्ट दुख संताप की चेहरा पर पड़ी हुई झुर्रियों का रूप एक, जोश में यह ताकत से बंधी हुई मुट्ठियों का लक्ष्य पृथ्वी के गोल चारों ओर के धरातल पर है। जनता का दल एक, एक पक्ष, जलता हुआ लाल की भयानक सितारा एक, उद्दीप्त उसका विकराल सा इशारा एक। इस तरह आपने देख लिया कि यहाँ पर ऊपर की ही बात को कवि ने नए अंदाज में बताया है कि देश अलग है, भाषा अलग है, वेश अलग है, लेकिन भाव सबका एक है। सभी आज शोषण उत्पीड़न से ऊब कर क्रांति के लिए बेताब दिखाई पड़ते हैं। सबों में एक जलता हुआ लाल सितारा क्रांति की सुगबुगाहट, क्रांति का आक्रोश दिखाई पड़ता है। सबों के चेहरे पर एक आक्रोश की लालिमा है। आप जानते हैं कि लाल सितारा आकाश में उगता है तो अपने हिंदू धर्म के मिथक के मुताबिक बड़ा अशुभ माना जाता है, अनिष्ट माना जाता है, प्रलय का रूप माना जाता है, महाकाल का रूप माना जाता है। ऐसा ही लाल सितारा आज दिखाई पड़ रहा है विश्व के क्षितिज पर, जो पूरी धरती पर प्रलय ला सकता है, क्रांति ला सकता है। अब इसको हम लिखने के रूप में स्पष्ट कर रहे हैं। प्रस्तुत काव्यांश प्रयोगवादी कवि गजानन माधव मुक्तिबोध रचित जन जन का चेहरा एक कविता से उद्धृत है, जिसमें कवि ने संसार के सभी देशों के शोषित पीड़ित मजदूरों की स्थिति, परिस्थिति एवं मनोभाव का चित्रण किया है। इन मजदूरों का सुख संताप एक जैसा है, उसके चेहरे पर छाई उदासी का रूप भी एक जैसा है। शोषण उत्पीड़न के कारण सुलगने वाली क्रांति की चिंगारी का रूप भी एक जैसा है। जोश के कारण बंधी मुट्ठियों की ताकत एक है। इस प्रकार पूरी गोल पृथ्वी पर रहने वाली जनता का एक ही दल है, एक ही पक्ष है, उसमें क्रांति के आक्रोश की लालिमा है और वह जलते लाल सितारों की तरह भयानक है। वह बड़ी क्रांति का संकेत है, वह विनाश की सूचना है। इन शोषितों के मन में अब क्रांति का ऐसा भयानक आक्रोश उत्पन्न हो गया है कि पृथ्वी को बचना मुश्किल लगता है। इस तरह आपने देख लिया, इस कविता में कवि ने दुनिया के लोगों को सचेत करने का प्रयास किया है, पूंजीपतियों को सचेत करने का प्रयास किया है कि अब शोषण बंद करो, अन्यथा इसके भीतर जो क्रांति का भयानक रूप उभर कर सामने आ रहा है, उस भयानक रूप में सब कुछ जलकर समाप्त हो जाएगा, बर्बाद हो जाएगा।
आगे है, गंगा में, इरावती में, मीनाम में अपार अकुलाती हुई नील नदी आमेजन मिसौरी से वेदना से गाती हुई, बहती बहाती हुई जिंदगी की धारा एक, प्यार का इशारा एक, क्रोध का दुधारा एक, पृथ्वी का पसार अपनी सेनाओं से किए हुए गिरफ्तार, गहरी काली छायाएं पसार कर खड़े हुए शत्रु का काले से पहाड़ पर काला काला दुर्ग एक, जनशोषक शत्रु एक। इसमें आप देख रहे हैं कि कवि ने ऊपर की ही बात को अलग अंदाज में प्रस्तुत किया है कि दुनिया में जितनी सारी नदियां हैं, चाहे वो गंगा हो, इरावती हो, मीनाम हो, नील हो, आमेजन हो, मिसौरी हो, सबों की धारा में इन आम लोगों के जीवन की वेदना बह रही है। आम लोगों के जीवन का ही तो बहाव है इन नदियों की धारा में। ये अपनी जिंदगी की धारा को बहाते नजर आ रहे हैं। ये अपनी समस्याओं से पीड़ित हैं। पीड़ा के निदान के लिए अपने मालिक के आगे पहले प्रेम का इशारा करते हैं, अर्थात प्रेम का शांति संदेश देते हैं, अर्थात समझौते से वे अपनी समस्या का निदान करना चाहते हैं। जब देखते हैं कि इससे काम चलने वाला नहीं है, उसमें जब असफल हो जाते हैं तो फिर इनके भीतर क्रोध की दुधारी तलवार चमकती है। ये दुनिया को पलट देने की शक्ति रखते हैं। पृथ्वी का प्रसार है एक तरफ, अब दूसरी तरफ देख लीजिए, ये शोषक वर्ग अपने शोषण की सेनाओं से पूरी पृथ्वी को गिरफ्तार किए हुए है, अपने कब्जे में लिए हुए है। उस अंधकारपूर्ण शोषण के बल पर ये काले पहाड़ पर अपना दुर्ग स्थापित कर रहे हैं, अपना महल बना रहे हैं। शोषण के काले करतूत के सहारे ये जमे हुए हैं। इसी को यहाँ पर दिया गया है। प्रस्तुत काव्यांश प्रयोगवादी कवि गजानन माधव मुक्तिबोध रचित जन जन का चेहरा एक कविता से उद्धृत है, जिसमें कवि ने दुनिया के तमाम देशों के शोषितों के मन में उठने वाली क्रांति की धारा को एक माना है। चाहे गंगा, इरावती, मीनाम की धारा हो या नील, आमेजन, मिसौरी की, सभी नदियों में एक ही प्रकार की वेदना की धाराएं बहती है। वे धाराएं हैं जन शोषितों पीड़ितों के जीवन की। वे अपने जीवन सुधार के लिए पहले प्रेम प्रार्थना करते हैं, फिर असफल होने पर क्रोध की दुधारी तलवार भी चलाते हैं। पूरी पृथ्वी पूंजीपति शोषकों की सेना के अंदर है। ये शोषक अपनी सेनाओं से पूरी पृथ्वी को गिरफ्तार कर शोषण का अंधकार फैलाए हुए हैं। ये शोषण चारों ओर शोषण के बल पर काले काले पहाड़ की तरह दुर्ग बनाए हुए हैं, अर्थात उनके महल बने हुए हैं। इस प्रकार प्रस्तुत काव्यखंड में कवि ने शोषक और शोषितों के मनोभाव का चित्रण किया है। दुनिया के सभी देशों के शोषितों का चरित्र एक जैसा है। शोषक शोषण कर अपने लिए अपार संपत्ति का दुर्ग बना रहे हैं तथा शोषित आत्मरक्षा के लिए कभी प्रेम का प्रार्थना करते हैं तो कभी क्रांति का आह्वान। इस तरह आपने इससे को देख लिया। अब आगे है, आशामयी लाल लाल किरणों से अंधकार चीरता सा मित्र का स्वर्ग एक, जन जन का मित्र एक। इसमें आप देख रहे हैं प्रस्तुत काव्यांश, उसी को फिर का ये लेखन के रूप में परीक्षा में जो आप लिखेंगे व्याख्या उसी रूप में इसको यहाँ दिखा दिया गया है। प्रस्तुत काव्यांश प्रयोगवादी कवि गजानन माधव मुक्तिबोध रचित जन जन का चेहरा एक कविता से उद्धृत है, जिसमें कवि ने विश्व के मजदूरों के एकल मनोभाव का चित्रण किया है। मजदूर चाहे जिस देश का हो, उसकी समस्याएं एक जैसी है, उसके भीतर क्रांति की ज्वाला भी एक जैसी है। यह क्रांति तो शोषण के अंधकार को चीर कर उगने वाले दमकते सूरज की तरह है। ये समाज और संस्कृति के निर्माण की आशा जगाने अरुण की लालिमा संपूर्ण विश्व में फैलाने लगी है। इस तरह अब एक नई चेतना के विकास का संकेत दे रहा है कवि इस काव्यांश में। अब आगे है, विराट प्रकाश एक क्रांति की ज्वाला एक धड़कते बक्षों में सत्य का ज्वाला एक, लाख लाख पैरों के मोच में है वेदना का तार एक, हिये में हिम्मते का सितारा एक। इसको आप देखें। प्रस्तुत काव्यांश प्रयोगवादी कवि गजानन माधव मुक्तिबोध रचित जन जन का चेहरा एक कविता से उद्धृत है, जिसमें कवि ने संसार के सभी देशों के मजदूरों के मन में शोषण के विरुद्ध उठने वाली क्रांति की ज्वाला को <coughs> एक रूप में देखने का प्रयास किया है। आज पूरे विश्व में क्रांति का सूर्योदय हो चुका है, प्रकाश फैल गया है, क्रांति की ज्वाला भड़कने लगी है। सभी देशों के मजदूरों के हृदय में एक जैसी क्रांति की ज्वाला सत्य का उजाला है। उसके पैरों की मोच की वेदना, पैर चलने के क्रम में, कदम बढ़ाने के क्रम में, क्रांति की ओर आगे बढ़ने के क्रम में, ठेस लगने के क्रम में, चोट लगने के क्रम में जो पैर में मोच है, वह मोच का दर्द पूरे विश्व के मजदूरों में एक जैसा दिखाई पड़ता है। उनके पैरों की मोच की वेदना भी एक जैसी है। उसके हृदय का जोश, उमंग, उत्साह का रूप, पैर में मोच है तो क्या हुआ, हृदय में उमंग है, उत्साह है। उस उत्साह पर ठेस खाने के बाद भी, चोट खाने के बाद भी ये मजदूर आगे बढ़ने को बेताब दिखाई पड़ते हैं। इस प्रकार यहाँ कवि ने वैश्विक रूप में क्रांति के उदय की बात की है। आगे है, एशिया के, यूरोप के, अमेरिका के भिन्न भिन्न वास स्थान, भौगोलिक ऐतिहासिक बंधनों के बावजूद सभी ओर हिंदुस्तान, सभी ओर हिंदुस्तान। यहाँ पर कवि ने स्पष्ट करने का प्रयास किया है कि भारत की जो स्थिति परिस्थिति है वही स्थिति परिस्थिति दुनिया के सारे देशों में है। चाहे वहाँ की भौगोलिक स्थिति अलग हो, वहाँ की ऐतिहासिक स्थिति अलग हो, वहाँ का वास अलग हो, वहाँ का भास अलग हो, लेकिन भाव सबका एक है। इसी को यहाँ पर हमने स्पष्ट कर दिया है। प्रस्तुत पद्यांश प्रयोगवादी कवि गजानन माधव मुक्तिबोध रचित जन जन का चेहरा एक कविता से उद्धृत है, जिसमें कवि ने एशिया, यूरोप, अमेरिका के शोषितों को हिंदुस्तानी शोषितों के समान बताया है। इन सबों का वास अलग है, वेश अलग है, भाषा अलग है, परंतु भाव एक है। इतिहास भूगोल की भिन्नता के बाद भी ये भाव की दृष्टि से गोल हैं, अर्थात एक हैं। सभी देशों में हिंदुस्तानी मजदूरों के संताप को देखा जा सकता है। साथ ही क्रांति की सुगबुगाहट भी एक जैसी है। इस प्रकार हिंदुस्तानी मजदूरों का शोषण उत्पीड़न सिर्फ एक देश तक सीमित न होकर वैश्विक बन गया है। अब आगे है, दानव दुरात्मा एक, मानव की आत्मा एक, शोषण और खूनी और चोर एक, ये सारे तो एक जैसे हैं। आपको पहले ही बता दिया गया है कि विश्व में दो प्रकार के लोग हैं, एक अमीर वर्ग है और एक गरीब है। ये गरीब वर्ग तो मानव की आत्मा के तरह है, इनमें पवित्रता है, सच्चाई है, ईमानदारी है। और दूसरे तरफ ये अमीर वर्ग शोषक वर्ग हैं जो दानव के तरह हैं, दुरात्मा है, उनके भीतर गंदी आत्मा वास करती है। वे हमेशा दूसरे के शोषण के इंतजार में लगे रहते हैं। तो इसी को हमने यहाँ पर स्पष्ट किया है। प्रस्तुत काव्यांश प्रयोगवादी कवि गजानन माधव मुक्तिबोध रचित जन जन का चेहरा एक शीर्षक कविता से उद्धृत है, जिसमें कवि ने दुनिया के तमाम देशों के लोगों के स्वभाव एवं समस्या को एक माना है। दुनिया के सभी दुरात्मा दानव अर्थात शोषक वर्ग का चरित्र एक जैसा है। यहाँ दुरात्मा दानव शोषक वर्ग को कहा गया है। इसी तरह मानव की आत्मा अर्थात भोले भाले मजदूरों का चरित्र भी एक जैसा है और उसका चरित्र है महान आत्मा वाला। श्रेष्ठ मानवीय मूल्य का वास तो उसी गरीबों में होता है। उसमें प्रेम, दया, ममता, करुणा, सद्भावना का वास होता है। इस तरह इसी गरीबों के पास तो भगवान का वास होता है, इसी गरीबों के पास प्रभु का वास होता है। एक सर्वोच्च शक्ति है जो सृष्टि की नियामिका शक्ति है, उसका वास होता है। उसी के बल पर सृष्टि आगे बढ़ती है। तो इस तरह कवि ने स्पष्ट किया है कि आत्मा अर्थात भोले भाले मजदूरों का चरित्र भी एक जैसा ही है। इस प्रकार दुनिया के सभी देशों के शोषकों का स्वभाव एक जैसा दानव वाला होता है तथा मजदूरों का चरित्र महान आत्मा जैसा होता है। इस तरह आपका ये व्याख्यान पूरा हुआ। अब हम अगले व्याख्यान में मिलेंगे।